तू ही सागे है तू ही किनारा मनने आपने बहु वखोडियू छे शास्त्रोय पन मननी चंचलताने अनेक अनर्थोनू कारण साबित करेल छे काये छे कि जे मन उपर वीजय मिलवे तेने जिसिद्धी वरे कारण जो मन विहार शरू करे तो त्रणे भूवन ओचां पड़े मनने माकडू पन कई दिदू परंतु एक विरल संते तो मना सज्जना समर्थ स्वामी रामदा से तो मननी आगल श्री मुकी ने मनने गरीमा बक्षी समर्थ रामदा स्वामी एक ले चत्रपती श्रिवाजी महाराधना गुरू मुर नाम तो नारायन ठोसर महाराष्टना जालना जिल्लाना जंब गामे शक संवत पंदर सो त्रीस नी राम नव मिये स्री राम जन्मना मुरते मध्यानने बार वागे ते ओनो चन्मा सुर्याजी पंत और राणूबाईना आ संतान ने बार वर्ष नी उम्मरे सावधान एवो शब्द संबडायो और शास्त्रों नो अभ्यास करियो शरी ने सुद्रड बनाव्या पछी बार वर्ष भार प्रम्मन करियो मोगलोना शासन नो एसमय हिंदू दर्ममा भय हतो ने प्रजा निर्माल्य बनी गई हती रामदास जी नबळा लोकमानस ने धर्मनी साथे राष्ट्र धर्मपन समझावयो और समाजने दंडोल्यो आज भावना नेताओए छत्रपती शिवाजी मा जाकृत करी आएक मात्रसंत राष्ट्र गुरुनू सन्मान पाम्या समर्थ श्री रामदाशे गणेश अने सरस्वती वंधनाथी शरू करी भक्ती, शक्ती, मुक्ती, विश्वास, समर्पन, स्वनी शोध, मोह, अहम, वाजसंवार, संग, कुसंग, विवेक बुद्धी येवा विविद मानविय संवेदनों ने उखाडिया प्या अने चल्ले फर्शुती तो अजबूत रचना श्री मनाचे श्लोक थी थाई, ए मराथी आध्यात्मिक साहित्यनों मोर पिच्च छे चल्ला 400 वर्समां महराष्टमां एक पण एव घर नहीं मड़े के जे घरमां एक वार पाण श्री मनाचे श्लोक नुपठन न थाई मराथी मानुस नू ए संसकार सिंचन छे, श्री विनोबाजी ए समर्थ रामदास नी अकृती ने सोना नी लगडी गणावी छे तेवो संत तुकारामना समकाली इन छे, तत्वग्नानना खजाना समान श्री मननाश्लोको ए समर्थ रामदास स्वामिये मन साथे करेलो सववाद छे मुणे मराठी, पन समर्थ गुजराती, कवी वडोद्रान श्री मकरंद मुशले द्वारा आ सर्जननो समर्ष लोकी भावानू वाद पन आपनले मलेव छे आ उत्तम कारिय करवामा एमने बार वर्ष लाग्या समर्थ श्री रामदा से बार वर्ष से घर छोड़ियो, बार वर्ष शास्त्रा भ्यास कर्यो अने पछी बार वर्ष बारत भ्रम्मन कर्यो कदाची तेकलेज, श्री मनना श्लोक नू समश्लोकी करता पन बार वर्ष नू तब थायू हशे श्री मनाचे श्लोक रचाया कई रिते रोमान चक्खटना चे शक सम्वत पंदर सो सित्तेर महराष्टनू चाफल गाम राष्ट्र गुरुए श्री राम मंदीर नी स्थापना करी दर वर्षे राम नवमी उचवाई चो तरफना गामों माथी भिक्षा द्वारा धान्य ने रोकण आवे ने उजवनी थाई पचीती चत्रपती स्रिवाजी महराजे सरकार तरफ ती आर्थिक मदद राजकोश माथी मलती रहसे एम कईने उच्स उजवा पहल करी भिक्षा मागवानी जरूर न रही थोड़ा वर्षों आम चालियों कोई एक वर्षे राम नवमीना एकाद अठवाड या पहला सुधी राजकोश तरफ थी सिदू सामान उच्सव माटे न आवे उच्श्यों समर्थ श्री ने जान करी कोई सुच मियूं कि स्विवा जी महराद ने गनात करी ए परन्तु समर्थ श्री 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 ने कहूं चिंता छोड़ी ने पोत पोता ना कक्षमा सुई जाओ आने पोते कल्यान नामना एक प्रिय श्री श्री ने लई एक जाड नीजे बेठा शिश्य ने कहूं हूँ जे कहूं बोलू ते तू लख अने श्री समर्थ मनसा थे समवाद साध्यो समर्थ श्लोग बोलता जाए अने शिश्य कल्यान बोलाय श्लोग लखता जाए आम आखी रात समवाच चालियो ने परोड थयूं त्याँ वदू मड़ी ने बसों ने 5 श्लोक अउटर्या आ बच्चों ने प्लाँच श्लोक एतले श्री मना चे श्लोक और सवारे श्रिष्यों ने एकत्र करी धरेक ने 5-5 श्लोक आपी श्री समर्ते कहे हूं प्रत्येक शिक्ष्य गाममा जयी ने कोई एक घर आगल उबारे आपेला श्लोक माथी एक श्लोक बोले आने पची जय जय रघुवीर समर्थ नो कोश करे ने जय भिक्षा मले तेलाई बीजा घर आगल जयी बीजो श्लोक बोले बदा शिश्यो निकली पड़या श्री मनाचे श्लोक नो एवोतो प्रभाव पड़यो के राज कोश माथी आवता सिधा सामन करता वधू वधू एकत्र थयू अने आवर्षे वधू दामदूम थी राम नौमिनो उच्स उजवायो श्लोक मा कयूचे ते प्रमाणे मना क्रोधने वेत छेटो जराको मना विद्वजन मात साथ संवाद साधो मना सत्वरे दुष्टनो संग चोडो मना चूट शे जन्म जन्मो नो फेरो मना शब्द नहीं कर्मने बोलवादो विवादो मताले एसंवाद साजो तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा डूंडता है तो किसका सहारा झालता है तो किसका सहारा